पहले मैगी बनाना पहले सीख जाए ठीक से, तीखा मीठा, और बर्तन मांजना सीख जाए। बर्तन अच्छे से मान जाए। चौबीस का लोकसभा चुनाव आ रहा है।
मतलब मैगी मैन किसको कह रहे हैं, थोड़ा सा क्लेरिफाई करिए।
अरे प्रिंस जी मैगी मैन के नाम से फेमस हैं। आदरणीय चिराग पासवान जी सबके दिल में विराजमान हैं। आप पशुपति कुमार पारस जी को सब कूड़ा के तरह घर से उठाकर फेंक दिया है। लड़की, अबला लड़की आप पे गंभीर आरोप लगाई हो, तब आप कैसे दूसरे पर टीका टिप्पणी कर सकते हैं कि चिराग पासवान पैर पकड़ेंगे, माफी मांगेंगे। अरे राजनीति में आप आए हैं, आपके स्वर्गीय पिताजी का देहांत हो गया और आदरणीय चिराग पासवान जी समस्तीपुर लोकसभा क्षेत्र में घूमे, जनता से आग्रह किया, अपील किया, तब आप जाकर संसद पहुंचने का काम किए और वही देवता जैसे भाई के पीठ में खंजर मारने का आपने काम किया। किस विषय पर माफी मांगेंगे? परिवार तोड़ने पर, पार्टी तोड़ने पर, या गलत तरीके से बारह जनपद के बंगले को खाली कराने पर? लड़की जिसके साथ गलत काम हुआ था वह कोर्ट के माध्यम से थाने में एफआईआर लिखाने का काम करती है। बहुत बिहार की राजनीति तो बहुत गर्म हुई थी इस पर। ये तो विख्यात हैं। एक अभी फिल्म आई थी पैडमैन, तो ये मैगी मैन है। और केंद्र सरकार के एक मंत्री ने गलत तरीके से आरोप लगा दिया कि कि वो शराबी लोग थे, शराब पिए हुए थे, मुख्यमंत्री के शराब नीति पर प्रश्न उठाए।
चिराग पासवान के भाई सांसद प्रिंस राज ने कहा है कि चिराग पासवान को अंततः एनडीए में ही आना होगा और उनको माफी मांगनी होगी। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ लोजपा रामविलास के प्रवक्ता चंदन सिंह जी हैं। चंदन सिंह फिर से एनडीए में जाएंगे और माफी मांगेंगे एनडीए के नेताओं से, ये प्रिंस राज जी कह रहे हैं।
नहीं, बताना चाहिए कि किस विषय पर माफी मांगेंगे। परिवार तोड़ने पर, पार्टी तोड़ने पर, या गलत तरीके से बारह जनपद के बंगले को खाली कराने पर। देखिए, जिस सांसद की बात आप कर रहे हैं यह बहुत विख्यात हैं, ऐसा कर, विख्यात हैं, कुख्यात हैं।
विख्यात है।
हम लोग तो मीडिया के माध्यम से ही देखे कि एक लड़की जिसके साथ गलत काम हुआ था वह कोर्ट के माध्यम से थाने में एफआईआर लिखाने का काम करती है। बहुत बिहार की राजनीति तो बहुत गर्म हुई थी इस पर। ये तो विख्यात हैं। एक अभी फिल्म आई थी पैडमैन, तो ये मैगी मैन है। मैगी मैन ये बर्तन मांजते थे, खुद से स्वीकार किए हैं, बर्तन मांजते थे। तो देखिए, एक सांसद का जो चरित्र होता है वह जनता के लिए आदर्श स्थापित करता है। आप जो नीति सिद्धांत की काम का जो काम होता है, जो संसद में बनते हैं और बिहार जैसे गरीब राज्य में लागू होते हैं, बहुत जरूरी है। लेकिन जब आपका चरित्र ही दोषपूर्ण हो, एक लड़की, अबला लड़की आप पे गंभीर आरोप लगाई हो, तब आप कैसे दूसरे पर टीका टिप्पणी कर सकते हैं कि चिराग पासवान पैर पकड़ेंगे, माफी मांगेंगे? अरे राजनीति में आप आए हैं, आपके स्वर्गीय पिताजी का देहांत हो गया और आदरणीय चिराग पासवान जी समस्तीपुर लोकसभा क्षेत्र में घूमे, जनता से आग्रह किया, अपील किया, तब आप जाकर संसद पहुंचने का काम किए और वही देवता जैसे भाई के पीठ में खंजर मारने का आपने काम किया। क्या आपने बिहार के विकास में योगदान किया है? तो कम से कम न्याय उस लड़की को मिला नहीं मिला मैं कह नहीं सकता हूं, क्या उसके केस का हुआ, लेकिन ये तो मैगी मैन है। पहले मैगी बनाना पहले सीख जाए ठीक से, तीखा मीठा, और बर्तन मांजना सीख जाए, बर्तन अच्छे से मान जाए। चौबीस का लोकसभा चुनाव आ रहा है,
मतलब मैगी मैन किसको कह रहे हैं, थोड़ा सा क्लेरिफाई करिए।
अरे प्रिंस जी मैगी मैन के नाम से फेमस हैं, हमको बताने की जरूरत है, ये तो मीडिया के सभी चैनलों में विख्यात है।
ये आरोप लग रहा है मोकामा में कि चिराग पासवान ने भीड़ को उकसाया, जिसके बाद पारस जी पर हमला हुआ और इसके लिए कह रहे हैं कि एफआईआर दर्ज होनी चाहिए, कार्रवाई होनी चाहिए।
क्या उसका या फुटेज आप लोग के पास है? कोई ऐसे शब्द आप बताइएगा ना। आप हमसे हमारा परिवार आप तोड़ दिए, पार्टी को आपने तोड़ दिया। बारह नंबर का जो बंगला था वह गलत तरीके से संविधान रचयिता बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की मूर्ति और देश के दूसरे अंबेडकर हमारे नेता स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के तस्वीर को जब आपके संपदा विभाग के अधिकारी फेंक देते हैं और जिस बेड पर वो सोते थे स्वर्गीय रामविलास पासवान जी, उस पर चढ़ के धंगच दिया जाता है, तो इस बात को भी हम जनता के बीच में ना कहें, अपने समाज के बीच में ना कहें। बाबा चौहरमल का धार्मिक आयोजन होता है, वहां देश के वो तमाम प्रबुद्ध लोग जुटते हैं, उस समाज के आस्था का विषय है। और केंद्र सरकार के एक मंत्री ने गलत तरीके से आरोप लगा दिया कि कि वो शराबी लोग थे, शराब पिए हुए थे, मुख्यमंत्री के शराब नीति पर प्रश्न उठाए। देखिए, इनकी जमीन खिसक चुकी है। आदरणीय चिराग पासवान जी बिहार के अड़तीसों जिला में घूमे, दलित शोषित वंचित समाज के लोगों को उन्होंने आंसू पोंछने का काम किया। तो कहीं ना कहीं अब इनको लग रहा है कि, कि सारा दलित का नेता तो चिराग पासवान बन गए। आज वहीं दलितों के सबसे बड़े आयोजन बाबा चौहरमल में इनको भगा दिया गया। तो ये अपमान जो है अब सिर्फ पशुपति कुमार पारस का तो नहीं है, ये तो अब पूरे NDA का अपमान है। तो सरकार इनका है, जांच करा लें।
लेकिन सवाल ये
हमारे नेता आदरणीय चिराग पासवान जी जांच की भी मांग करते हैं, आप जांच करा लें।
पत्र लिख चुके हैं।
और हम लोग का भी एक आग्रह है कि माननीय मंत्री जी को एसपी जी की सुरक्षा दी जाए। एसपी जी आगे से पीछे से ऊपर से नीचे से एकदम हेलीकॉप्टर का एकदम इनके साथ काफिला रहे, क्योंकि अब जो है जनता के हाथ में सरकार है और जनता ही मालिक है, जनता ही तय करेगी। आदरणीय चिराग पासवान जी सबके दिल में विराजमान हैं। अब पशुपति कुमार पारस जी को सब कूड़ा के तरह घर से उठाकर फेंक दिया है।
तो हमारे साथ रामविलास लोजपा के प्रवक्ता चंदन सिंह जी थे, साफ तौर पे कहा कि प्रिंस राज जो चिराग पासवान के बारे में कह रहे हैं कि वो NDA के अंदर आकर माफी मांगना होगा, तो पुरानी घटना की याद दिलाई जहां मैगी वाला प्रकरण था, उस प्रकरण को उठाते हुए तंज किया। आप देखते रहें Janta Junction, जैसे ही कोई बड़ी खबर आएगी तो अपडेट करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।